देखो, इस example में एक ring है, semi circle की form में है और यह इस shape में है, यह ring घूम रही है with omega, rotate कर रही है with omega, such that, इसका कुछ portion magnetic field के बाहर है और कुछ portion magnetic field के अंदर है, अब क्या situation है, जब यह rotate करेगी, तो इसका जो portion बाहर है, वो magnetic field में enter करेगा, घूमेगा, magnetic field में पूरी तर आ जाएगा, और फिर बाहर निकलना start हो जाएगा, ऐसी होगा, पहले यह, पहले यह बाहर है, फिर यह inside, और inside, और inside, पूरा inside, फिर खाली-खाली जो है, बाहर रता जाएगा, right clear है यहाँ तक, अब इस case में, इस case में, situation कुछ ऐसी समझते हैं, द magnetic field है, ठीक है, यहाँ पर आपका magnetic field present है, मेरे हिसाब से diagram ऐसा बनेगा, अगर मैं इसके कुछ stages बनाऊ, पहली stage ऐसी बनेगी, कि जब पूरे का पूरा semi-circle बाहर है, पहली stage है, दूसरी stage यह बनेगी, कि semi-circle enter कर गया, कुछ इस तरीके से, right, पहले बाहर है, enter कर गया, तीसर circle पूरे का पूरा अंदर enter कर गया, यह point भी clear है, यहाँ तक, ठीक है, यहाँ तक, चौथी stage बनेगी, चौथी last stage बनेगी, कि जब semi-circle, अब बाहर निकल रहे है, कुछ इस तरीके से, क्या यह point clear है, यहाँ तक, slow motion में दिखाया है, मैंने, पहले यह situation है, सिरे enter कर गया, पू क्यों कि, जब यह enter करेगा, तो इसका कुछ area, magnetic field में, enter करना start हो जाएगा, तो area बढ़ रहा है, magnetic field में, तो flux बढ़ना start हो जाएगा, और जब flux बढ़ेगा, तो इसमें induced emf, induced current, इसमें generate हो जाएगा, ठीक है, तो जब यह enter करेगा, इसका area बढ़ेगा, flux बढ़ेगा, फिर flux कम होगा, तो इस तरीके से changing flux है, तो इसमें emf induced हो जाएगी, आपको graph plot करना है, जब यह पूरा rotate करेगा, तो इसमें emf है, तो इसमें current होगा loop में, तो current की value है, उसका graph क्या होगा current का, जब यह rotate कर रह होगा है, कि जैसे जब यह enter कर रहा है, यह तो flux बढ़ रहा है, इसमें, जब भी कोई semicircle होता है, तो semicircle के अंदर, जो आप consider करते हैं, वो rod consider करते हैं, याद है, हमने last time discuss किया था, कोई भी टेडा मेरा loop है, टेडा मेरा loop है, तो क्या discuss किया था, आपने सिरफ end points लेने होते ह ठीक है, तो आपने सिर्फ end points लेने होते हैं, और आपने यह consider करना होता है, कि यह loop ने घूम रहा, एक rod घूम रही है, तो जैसे for example, for example, ठीक, for example, जब यह rotate करेगा, तो आपने सिर्फ end points लेने हैं, A and B, पस, तो आप यह consider करें, कि जैसे यह एक rod है, जब rod rotate कर रही है, हमने last time expression किया था, half B omega into L square, याद है, वो एक formula किया था, rod rotation का, तो rod अगर rotate कर रही है, तो इसमें वही EMF की value लेगेगी, direction, flaming का rule, B कहाँ पर है, बोड के अंदर, direction of conductor कहाँ पर है, यह रहा, तो B board के अंदर है, direction of conductor यह रहा, तो current कहाँ इंड्यूज होगा, ऐसे, B ऐसे है, direction of conductor ऐसे है, और current ऐसे है, ठीक, अब होगा क्या, जब यह बाहर निकल रहा होगा, जैसे इसके अंदर, अगर मैं इस diagram को देखूँ, यह रह diagram, यह यह diagram ज़्यादा बेटर है, इसपे लगाते है, तो जब यह first situation ऐसी है, इस situation में, जैसि यह conductor है, इसमें लगाते है, यह conductor है, तो flamingka rule be inside, motion of conductor यह रहा, current कैसे है, यह रहा, तो current कैसे गुमेगा, anti-clockwise, जब यह entry कर रहा होगा, तो current कैसे होगा, anti-clockwise, और जब यह exit कर रहा होगा, तो जब यह exit कर रहे है तो उस case में current कैसा होगा जब यह exit कर रहा है ऐसे तो B board के अंदर है motion a connector ऐसे है तो current कैसे होगा clockwise तो point समझ में आ रहा है जब यह enter कर रहा होगा तो current कैसे है anti-clockwise और जब यह बाहर निकल रहा है तो current कैसा हो जाएगा clockwise वैसे भी logic बहुत clear है कि जब यह enter कर रहा होगा तो इसका flux बढ़ रहा होगा और current मालनो anti-clockwise है तो जब यह बाहर निकलेगा तो current को opposite होना ही पड़ेगा क्योंकि वह उसका flux पहले बढ़ रहा है अब flux कम हो रहा है it will change its direction तो यह logic समझ में आ रहा है यहां तो अब इसके अंदर अगर मैं EMF की बात करूँ तो EMF का formula तो बिल्कुली clear है half omega into a square बात की खतम तो सीधा rod का formula आया काम खतम हो गया और current निकालना हो इसको resistance से divide कर देंगे तो current आजाएगा अब graph plot करना हो तो जब entry हो रही थी तो current कैसा था anti clockwise negative current और जब बाहर निकल रहे है तो current कैसा है clockwise direction has changed और current की value यह तो graph plot हो जाएगा यह इस पे लिख लिए not for ncrt ncrt में नहीं है सरब competition का objective question नहीं है